हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है मोहित और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल AccountsVala. लास्ट लेक्चर में हमने स्टार्ट किया था अपना नया चैप्टर Journal, और हमने उसका इंट्रोडक्शन पढ़ा था। Journal से रिलेटेड हमने कुछ बेसिक टर्म पढ़ी थी कि जर्नलाइजिंग क्या होता है, जर्नल एंट्री क्या होता है, पोस्टिंग क्या होता है, और कुछ थ्योरी पढ़ी थी जैसे कि कैरेक्टरिस्टिक्स क्या थी Journal की, यानी फीचर्स क्या थे Journal के। और फिर मैंने आपको Journal का फॉर्मेट बताया था और फिर मैंने पांच ट्रांजैक्शन की आपको जर्नल एंट्री बनानी सिखाई थी। आज की क्लास को हम उसी क्लास का एक्सटेंशन मान के चलेंगे। आज मैं आपको पंद्रह ट्रांजैक्शन की एंट्री बनानी सिखाऊंगा। आप मान के चलिए आज की क्लास आपकी लास्ट क्लास का एक्सटेंशन है। जो हमने लास्ट क्लास में किया था आखिरी में जो पांच ट्रांजैक्शन बनानी सीखी थी कि जर्नल एंट्री कैसे बनाते हैं, आज हम पंद्रह जर्नल एंट्री और बनाएंगे, यानी पंद्रह ट्रांजेक्शन मैंने ली हुई है और आज मैं आपको उनकी पंद्रह ट्रांजेक्शन की जर्नल एंट्री बनानी सिखाऊंगा। आइए शुरू करते हैं। ये मैंने कुछ ट्रांजेक्शन लिखी हुई हैं। पहली है purchase goods from Ram, second है purchase goods for cash, third है bought goods from Shyam on credit, और फोर्थ है goods purchased and amount paid by cheque rupees eight hundred. ये चार ट्रांजेक्शन मैंने आपकी परचेस की लिखी हुई है और थोड़ी जगह छोड़ रखी है, यहाँ मैं पांच भी लिखूंगा। और ये है आपका फॉर्मेट। मैंने उस दिन आपको रफ करके सिखाया था कि हम कैसे जर्नल एंट्री बनाते हैं। आज मैं आपको रफ भी बताऊंगा और प्रॉपर फॉर्मेट में एंट्री भी आपकी बना के दिखाऊंगा, मतलब प्रॉपर फॉर्मेट में लिख के भी दिखाऊंगा। फॉर्मेट क्या था बच्चों? Date, particular, L F, debit rupees, credit rupees. ये हमारा स्टैंडर्ड फॉर्मेट है Journal का। हमें हमेशा इस तरीके से ही अपनी जर्नल एंट्री बनानी है अपनी फेयर नोटबुक पे और पेपर में। आइए देखते हैं। पहली ट्रांजैक्शन है आपकी purchase goods from Ram rupees five hundred. Ram से आपने गुड्स खरीदे हैं, राम से आपने गुड्स खरीदे हैं। तो स्टूडेंट्स आप ध्यान रखिएगा, जब भी आपको किसी ट्रांजैक्शन में किसी पर्टिकुलर पर्सन का नाम बताएं, यहाँ पे राम का नाम बताया है और ये नहीं बताएं कि गुड्स कैश में खरीदे हैं, मीन्स आगे ये नहीं बताया कि गुड्स आपने कैश में खरीदे हैं, केवल नाम दिया है, तो आप हमेशा मान के चलेंगे कि ये गुड्स आपने उधार खरीदे हैं। इट मीन्स आप हमेशा मान के चलेंगे ये आपकी उधार की ट्रांजैक्शन है और उधार की ट्रांजैक्शन को हम बोलते हैं क्रेडिट ट्रांजैक्शंस। तो आइए देखते हैं बच्चों, सबसे पहला हमारा स्टेप था अकाउंट्स इन्वॉल्व, कि कौन कौन से अकाउंट इन्वॉल्व हैं हमारी ट्रांजैक्शन में। सेकंड स्टेप था हमारा उनका नेचर, कि जो अकाउंट इन्वॉल्व है उनका नेचर क्या है। थर्ड स्टेप था हमारा अफेक्ट, हाउ दे अफेक्ट, कि वो अफेक्ट कैसे हो रहे हैं, यानी कुछ बढ़ रहा होगा, कुछ कम हो रहा होगा, कोई इंक्रीज हो रहा होगा, कोई डिक्रीज हो रहा होगा। और फोर्थ और फिफ्थ कॉलम थे आपके डेबिट और क्रेडिट के, कि कौन सा अकाउंट आपका डेबिट होगा और कौन सा अकाउंट क्रेडिट होगा by applying rules of debit and credit, जो मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था। आज मैं आपको फिर रिवाइज करा देता हूं। हम पढ़ेंगे बच्चों अकाउंट्स के rule according to modern approach, और मॉडर्न अप्रोच के हिसाब से आपके फाइव टाइप्स के अकाउंट होते थे, एसेट्स, एक्सपेंस, कैपिटल, लायबिलिटी और रेवेन्यू। एसेट्स और एक्सपेंस का सेम रूल था, इंक्रीज होने पे इनको डेबिट करते थे और डिक्रीज होने पे इनको क्रेडिट करते थे। लायबिलिटी, कैपिटल और रेवेन्यू, इनका सेम रूल था, इंक्रीज होने पे क्रेडिट करते थे और डिक्रीज होने पे डेबिट करते थे। तो आइए आज की पहली ट्रांजैक्शन देखते हैं। Purchase गुड्स फ्रॉम राम, नाम दे रखा है और आगे नहीं बताया कि ये कैश में है, तो हम मान के चलेंगे ये क्रेडिट में है यानी उधार। तो कौन कौन से दो अकाउंट इन्वॉल्व हैं? पहला अकाउंट इन्वॉल्व है आपका Purchase. याद करिए मैंने आपको लास्ट क्लास में ही बताया था कि गुड्स जब भी खरीदेंगे तो अकाउंट यूज होगा Purchase और बेचेंगे तो अकाउंट यूज होगा सेल। यानी जब आप गुड्स खरीदते हैं तो Purchase अकाउंट यूज करते हैं और जब आप बेचते हैं तो सेल अकाउंट यूज करते हैं। तो पहला अकाउंट इन्वॉल्व हो गया आपका Purchase. दूसरा अकाउंट आपका क्या है? आपने खरीदे राम से, यानी राम उधार खरीदे हैं। जिस पर्सन से बिजनेस में उधार सामान खरीदते हैं, गुड्स उधार परचेज करते हैं, वो हमारा क्रेडिटर होता है और क्रेडिटर हमारी लायबिलिटी होता है, क्रेडिटर हमारी लायबिलिटी होता है। तो आइए देखते हैं नेचर। Purchase आपका एक्सपेंस है, Purchase का नेचर है आपका एक्सपेंस। आप जो गुड्स खरीदते हैं वो बिजनेस के लिए एक्सपेंस है, और राम क्रेडिटर ये आपकी लायबिलिटी है। अफेक्ट, आप गुड्स खरीद रहे हैं तो आपका एक्सपेंस इंक्रीज हो रहा है, आपका एक्सपेंस इंक्रीज हो रहा है और आपकी लायबिलिटी भी इंक्रीज हो रही है और आपकी लायबिलिटी भी इंक्रीज हो रही है। आपकी लायबिलिटी भी इंक्रीज हो रही है। तो आपका रूल क्या था? एक्सपेंस बढ़ेगा आपको करना है डेबिट, और लायबिलिटी बढ़ेगी आपको करना है क्रेडिट। तो एंट्री क्या बन गई आपकी? Purchase डेबिट हुआ, राम क्रेडिट हुआ। इसे हम कैसे लिखेंगे आइए देखते हैं। ये आपका फॉर्मेट है, इस फॉर्मेट में लिखना है। डेट आपको गिवन नहीं है तो मैं यहाँ पे ट्रांजेक्शन का नंबर लिख रहा हूं। डेट गिवन होगी तो आप डेट लिखेंगे, नहीं तो आप सीरियल नंबर लिख सकते हैं। आपकी एंट्री में Purchase आपका डेबिट हो रहा है और राम क्रेडिटर आपका क्रेडिट हो रहा है। तो कैसे लिखेंगे देखते हैं बच्चों। Purchases अकाउंट डेबिट। पहले आप लिखेंगे डेबिट वाला अकाउंट, थोड़ा सा जगह छोड़ के आखिरी में लिखेंगे डेबिट, और फिर नीचे लिखेंगे टू राम। जो क्रेडिट वाला अमाउंट होगा उसे हम लिखेंगे टू से स्टार्ट करेंगे, थोड़ी सी जगह छोड़ेंगे, फिर राइट साइड में लिखेंगे टू, जो भी आपका क्रेडिट का अकाउंट है। हमारा अकाउंट था राम, तो purchases account debit to Ram, ये हमारी एंट्री बनी। कितने रुपए? पाँच सौ रुपए। परचेस डेबिट हो गई पाँच सौ रुपए से और राम आपका क्रेडिट हो गया। परचेस एक्सपेंस थी, आपका एक्सपेंस बढ़ गया डेबिट, राम आपकी लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी बढ़ गई क्रेडिट। फिर मैंने आपको बताया था हमें हर ट्रांजैक्शन की स्मॉल यानी ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देनी होती है, जिसको हम बोलते हैं नरेशन। तो आइए लिखते हैं बीइंग गुड्स परचेस। बिल्कुल सिंपल लिखना है आपको, कोई बहुत लंबी चौड़ी नरेशन नहीं लिखनी है। बीइंग गुड्स परचेस, आपने गुड्स खरीदे, आपने लिख के दिखा दिया, बस इतनी नरेशन बहुत है। सेकंड एंट्री देखते हैं, purchase goods for cash rupees six hundred. आपने गुड्स खरीदे हैं सिक्स हंड्रेड रुपीज के, आपने गुड्स खरीदे हैं सिक्स हंड्रेड रुपीज के। तो अब फिर से आपके दो अकाउंट इन्वॉल्व हैं, एक अकाउंट है परचेसेस और दूसरा अकाउंट है कैश। इस बार मैंने आपको बता दिया कैश में खरीदे हैं तो कोई उधार नहीं है, तो परचेस आपका एक्सपेंस है, कैश आपका एसेट है। अफेक्ट, खर्चा एक्सपेंस आपका बढ़ेगा जब आप गुड्स खरीदोगे, कैश एसेट आपका कम होगा, एक्सपेंस बढ़ेगा तो डेबिट और कैश एसेट कम होगा तो क्रेडिट। तो इस एंट्री में परचेसेस डेबिट हो गया जैसे लास्ट एंट्री में हुआ था, और कैश क्रेडिट हो गया क्योंकि उधार नहीं खरीदे, आपने कैश में खरीदे तो आपका कैश चला गया, एसेट कम होगा तो क्रेडिट। आइए लिखते हैं purchases account debit to cash account. फिर से लिखते हैं नरेशन, बीइंग गुड्स परचेस्ड। ये आपका है सिक्स हंड्रेड रुपीज का डेबिट में और सिक्स हंड्रेड रुपीज का आपके क्रेडिट में। ये जो मैंने लाइन खींची हुई है, जैसे ही आपकी एंट्री खत्म हो जाती है हमें लाइन खींचनी होती है, मैंने पहले ही फॉर्मेट बना के रखा हुआ है। आइए थर्ड एंट्री देखते हैं, bought goods from Shyam on credit rupees seven hundred. Bought का मतलब भी परचेस होता है। इस बार बोला है आपको श्याम से गुड्स खरीदे उधार, देखिए नाम भी दे रखा है और बता भी रखा उधार है। तो जैसे मैंने आपको फर्स्ट ट्रांजेक्शन कराई है उसमें केवल नाम दे रखा था, उधार नहीं बताया था, तो मैंने बोला आपको उधार मानना है, डेट इज क्रेडिट मानना है। यहाँ पे तो नाम भी गिवन है और साफ-साफ बता रहा है वो क्रेडिट, इट मीन्स ये तो साफ-साफ पता चल रहा है कि क्रेडिट ट्रांजेक्शन है, तो इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। दो अकाउंट इन्वॉल्व है आपके, एक परचेसेस दूसरा आपका श्याम, जिससे आपने Purchase करा है। फर्स्ट एंट्री में राम था, यहाँ पे श्याम आ गया। श्याम कौन है आपका? क्रेडिटर। जिस पर्सन से आप उधार सामान खरीदते हैं, उधार गुड्स खरीदते हैं बिजनेस में, वो आपका क्रेडिटर होता है। Purchase आपका एक्सपेंस है और क्रेडिटर आपकी लायबिलिटी है। एक्सपेंस आपका बढ़ेगा जब आप गुड्स खरीदोगे, लायबिलिटी आपकी बढ़ेगी। लायबिलिटी भी बढ़ रही है आपकी, लायबिलिटी बढ़ रही है आपकी। सॉरी, मैंने पहली एंट्री में गलत लिख दिया है, लायबिलिटी बढ़ रही थी और लेकिन रूल सही लगाया था। लायबिलिटी भी बढ़ेगी आपकी, एक्सपेंस बढ़ेगा तो डेबिट, लायबिलिटी बढ़ेगी तो क्रेडिट। आइए लिखते हैं Purchases, यहां लिखते हैं Purchases account debit to Shyam, ये आपका है सेवन हंड्रेड रुपीज। फिर से नरेशन वही, being goods purchased. First entry में मैंने आपका एरो गलत लगा दिया था, रूल मैंने सही अप्लाई किया, लायबिलिटी भी आपकी बढ़ रही थी, एरो मैंने डाउन साइड कर दिया था जबकि अपवर्ड होना चाहिए था। आइए फोर्थ एंट्री पढ़ते हैं। Purchase गुड्स या goods purchase and amount paid by cheque rupees eight hundred. इस बार हमने फिर से गुड्स खरीदे हैं, लेकिन इस बार पेमेंट चेक से करी है। तो याद करिए सेकेंड एंट्री Purchase आया था और कैश आया था। अब Purchase तो आएगा लेकिन कैश की जगह बैंक आएगा। जब चेक से पेमेंट करेंगे तो आपका बैंक अकाउंट कम होगा, तो आपका बैंक वाला एसेट कम होगा, और कैश में पे करोगे तो कैश वाला एसेट कम होगा। तो आइए लिखते हैं कौन कौन से दो अकाउंट इन्वॉल्व है, Purchase अकाउंट और बैंक अकाउंट। Purchase आपका एक्सपेंस है, बैंक आपका एसेट है। एक्सपेंस आपका इंक्रीज हो रहा है, एसेट आपका डिक्रीज हो रहा है। जब आप चेक से पेमेंट करोगे तो बैंक आपका कम हो जाएगा, बैंक आपका कम हो जाएगा। तो एक्सपेंस बढ़ेगा, आप करोगे डेबिट, और बैंक एसेट आपका कम होगा, आप करोगे क्रेडिट। तो आपकी एंट्री बनी purchases account debit to bank. आपकी एंट्री बनी purchases account debit to bank. आइए लिखते हैं purchases account debit to bank account eight hundred rupees being goods purchase. बिल्कुल सिंपल नरेशन लिखनी है आपको, कोई बहुत बड़ी नरेशन नहीं लिखनी। नरेशन का मतलब है स्मॉल डिस्क्रिप्शन, जिससे आपकी उस ट्रांजैक्शन के बारे में हमें पता चल सके कि ये किस चीज की एंट्री है। अब मैं एक फिफ्थ एंट्री लेता हूं यहाँ पे, फिफ्थ ट्रांजैक्शन, ये मैं आपको लिख के दिखाता हूँ।
Machinery purchased for cash rupees ten thousand. आपने दस हजार रुपए की मशीन खरीदी है, तो इस ट्रांजैक्शन में आपने मशीन खरीदी है। याद रखिए यहाँ पे Purchase अकाउंट नहीं आएगा, यहाँ पे मशीन अकाउंट आएगा। Purchase और Sales हमेशा आपके गुड्स के लिए यूज होते हैं। Purchase and Sales both the terms are associated with goods. इन दोनों टर्म का यूज सेल सॉरी इन दोनों टर्म का यूज आपका गुड्स के लिए होता है। अगर आप डील कर रहे हैं क्लोथ्स के बिजनेस में तो क्लोथ्स आपके गुड्स हैं। गुड्स क्या होते हैं? वो फिजिकल आइटम जिनमें हम डील करते हैं। तो अगर आप मशीन में डील नहीं कर रहे हैं तो मशीन आपका गुड्स नहीं है, तो यहाँ पे आपका मशीन अकाउंट इन्वॉल्व होगा ट्रांजैक्शन में, ना कि Purchase. गुड्स खरीदेंगे तो Purchase अकाउंट आएगा। तो कौन कौन से अकाउंट इन्वॉल्व है यहाँ पे? पहला मशीनरी, दूसरा कैश। मशीन आएगी, कैश जाएगा। मशीन आपका एसेट है, कैश भी आपका एसेट है। मशीन आएगी तो एसेट बढ़ेगा, कैश जाएगा तो एसेट कम होगा। एसेट बढ़ता है तो डेबिट करते हैं और एसेट कम होता है तो क्रेडिट करते हैं। तो मशीन डेबिट हो जाएगी और कैश क्रेडिट हो जाएगा। आइए लिखते हैं, machinery account debit to cash. Cheque से पेमेंट करेंगे तो बैंक लिखेंगे, टू कैश टेन थाउजेंड रुपीज। अगर चेक से पेमेंट करेंगे तो बैंक लिखेंगे। आइए कुछ और एंट्रियां करते हैं। अब ये मैंने पांच एंट्री लिखी है आपकी Sales की। अभी मैंने आपको पांच Purchase की एंट्रियां पढ़ाई, अब मैं आपको पांच Sales की एंट्रियां पढ़ाऊंगा। आइए देखते हैं। Sold goods to Mohan rupees eight hundred. आपने मोहन को गुड्स बेचे हैं आठ सौ रुपए के। अब मैंने आपको बताया जब भी गुड्स वर्ड आएगा, सेल होगा तो सेल अकाउंट यूज आएगा, Purchase होगा तो Purchase अकाउंट। और आपको नाम गिवन है और ये नहीं बताया कि ये उधार है या कैश है। तो मैंने आपको अभी बताया था Purchase में कि अगर आपको नाम गिवन है और वो कैश में है ये नहीं बताए तो आप हमेशा मान के चलेंगे कि ये आपका उधार है, ये आपकी क्रेडिट ट्रांजैक्शन है। तो हम मान के चलेंगे कि ये गुड्स हमने क्रेडिट पे खरीदे हैं, सॉरी क्रेडिट पे बेचे हैं। अगर आपको कैश नहीं बताता है तो आप हमेशा क्रेडिट मानेंगे, चाहे Purchase हो या सेल हो। तो सोल्ड गुड्स टू मोहन, आपने आठ सौ रुपए के गुड्स बेचे हैं मोहन को, तो ये आपकी क्रेडिट सेल है। आइए देखते हैं अकाउंट इन्वॉल्व कौन कौन से हैं स्टूडेंट्स।
एक है आपका मोहन, जिसको आपने माल बेचा है। जिसको बिजनेस में माल बेचते हैं वो आपका डेटर होता है, जिसको बिजनेस में उधार माल बेचते हैं वो आपका डेटर होता है। और दूसरा आपका है Sales अकाउंट। दो अकाउंट इन्वॉल्व है, एक मोहन और एक Sales. गुड्स बेचेंगे तो सेल अकाउंट आएगा, गुड्स खरीदेंगे तो Purchase अकाउंट आएगा। आइए आगे देखते हैं इनका नेचर। नेचर क्या है? डेटर आपका एसेट है, Sales आपका रेवेन्यू है। रेवेन्यू क्या होती है? कोई भी आपकी Income या Sales हो गई या इंटरेस्ट रिसीव हो गया, डिस्काउंट रिसीव, रेंट रिसीव, ये आपका रेवेन्यू है। इनका इफेक्ट, हाउ दे अफेक्ट, ये अफेक्ट कैसे हो रहे हैं? आप डेटर को उधार माल बेचेंगे तो आपको डेटर से पैसा लेना है, तो डेटर के रूप में आपका एसेट इंक्रीज हो रहा है, डेटर के रूप में आपका एसेट इंक्रीज हो रहा है। और आप जब सेल करोगे तो आपका रेवेन्यू बढ़ेगा, तो आपका रेवेन्यू भी इंक्रीज हो रहा है। एसेट बढ़ेगा डेबिट, रेवेन्यू बढ़ेगा क्रेडिट। आई रिपीट, डेटर आपका एसेट है, इंक्रीज होगा डेबिट। Sales आपका रेवेन्यू है, सेल करने पर रेवेन्यू बढ़ रहा है, जितने आप सेल करोगे उतनी आपकी अर्निंग बढ़ेगी, तो जितनी अर्निंग बढ़ेगी, अर्निंग हमारी रेवेन्यू है, तो जितना हमारा रेवेन्यू बढ़ेगा उतना हमारा क्रेडिट होगा। Sales आपका रेवेन्यू है, सेल करने में आपका रेवेन्यू बढ़ेगा, तो रेवेन्यू बढ़ेगा तो क्रेडिट करना है। तो एंट्री बनेगी मोहन डेबिट टू Sales. आइए लिखते हैं, Mohan debit to Sales account being goods sold 800। Second entry क्या है? Sold goods for cash rupees 900। आपने 900 रुपए के गुड्स कैश में बेचे। अब फिर से दो अकाउंट इन्वॉल्व, पहला कैश अकाउंट, दूसरा Sales अकाउंट। जब भी आप गुड्स सेल करेंगे तो एक आपका सेल अकाउंट तो फिक्स है, आएगा ही आएगा। उधार करेंगे, क्रेडिट पे करेंगे तो डेटर आएगा, नकद करेंगे तो कैश आएगा। यहाँ पे नकद है, कैश आएगा। कैश आपका एसेट है, Sales आपका रेवेन्यू है। एसेट आपका बढ़ेगा जब आप कैश में सेल करेंगे तो आपको पैसा मिलेगा, तो एसेट आपका बढ़ेगा, कैश आपका बढ़ेगा। Sales रेवेन्यू है, Sales करने पर रेवेन्यू भी आपका इंक्रीज होगा। एसेट इंक्रीज होगा तो डेबिट, रेवेन्यू इंक्रीज होगा तो क्रेडिट। तो एंट्री बनी cash account debit to Sales account. आइए रिकॉर्ड करते हैं। Cash account debit to Sales account 900 rupees, 900 rupees. Debit के सामने डेबिट का अमाउंट, क्रेडिट के सामने क्रेडिट का अमाउंट। Being गुड्स सोल्ड। आइए नेक्स्ट एंट्री देखते हैं। Goods sold to Kamal on credit. अब जैसे फर्स्ट एंट्री थी उसमें नाम गिवन था, कैश और क्रेडिट नहीं बताया था तो क्रेडिट थी। यहाँ पे तो साफ साफ बता ही रहा है कि आपने कमल को गुड्स बेचे और उधार बेचे हैं, तो जिसको भी उधार माल बेचते हैं वो आपका डेटर होता है। तो एक अकाउंट इन्वॉल्व आपका कमल जो आपका डेटर है, और दूसरा अकाउंट है आपका सेल। जब भी गुड्स बेचेंगे Sales अकाउंट आएगा। तो एक एसेट है आपका और एक आपका रेवेन्यू है, डेटर एसेट Sales रेवेन्यू। आपका डेटर बढ़ेगा जब आप उधार माल बेचोगे और रेवेन्यू भी आपका बढ़ेगा। जब आपकी Sales होगी तो रेवेन्यू आपका इंक्रीज करेगा। एसेट बढ़ेगा डेबिट, रेवेन्यू बढ़ेगा क्रेडिट। आइए लिखते हैं। कमल, डेटर का नाम कमल है तो आप कमल लिखेंगे, to Sales account being goods sold 1000। Debit के सामने डेबिट का अमाउंट, क्रेडिट के सामने क्रेडिट का अमाउंट। आइए नेक्स्ट एंट्री पढ़ते हैं। Sold goods to Rohan against cheque rupees 1100। आपने गुड्स रोहन को बेचे हैं, अब नाम भी गिवन है लेकिन बता दिया अगेंस्ट चेक, यानी पैसा आपको चेक से मिलेगा, यानी बैंक बढ़ेगा आपका। अब ये उधार की ट्रांजेक्शन नहीं है क्योंकि नाम गिवन है लेकिन साथ में बता रहा है अगेंस्ट चेक, चेक के बदले बेचे हैं, यानी आपने उधार नहीं बेचे हैं। तो एक आपका अकाउंट इन्वॉल्व है बैंक, क्योंकि आपको चेक मिला है, बैंक आपका एसेट है, और दूसरा आपका है सेल। जब भी आप सेल करेंगे गुड्स को तो सेल अकाउंट तो पक्का आएगा ही आएगा। सेल रेवेन्यू है, चेक मिला है तो बैंक एसेट है, चेक मिलने से एसेट आपका बढ़ेगा यानी बैंक आपका बढ़ेगा, और गुड्स बेचने से रेवेन्यू यानी सेल आपकी बढ़ेगी। एसेट बढ़ेगा डेबिट, रेवेन्यू बढ़ेगा क्रेडिट। मैं रिपीट कर देता हूं, आपने गुड्स बेचे हैं चेक के अगेंस्ट, चेक का मतलब है आपको पैसा बैंक से मिलेगा, तो बैंक आपका एसेट इन्वॉल्व हुआ एक, दूसरा Sales. बैंक आपका एसेट है, बढ़ने पे डेबिट, Sales आपकी रेवेन्यू है, और जब आप गुड्स सेल करेंगे तो आपका रेवेन्यू इंक्रीज होगा, रेवेन्यू इंक्रीज होने पे क्रेडिट। आइए रिकॉर्ड करते हैं। Bank account debit to Sales account 1100 1100 being, बिल्कुल सिंपल नरेशन, गुड्स सोल्ड।
फिफ्थ, फिफ्थ क्या है आइए देखते हैं। Sold old furniture for cash 1200। आपने फर्नीचर बेचा है तो यहाँ पे आपका कौन सा अकाउंट इन्वॉल्व होगा बच्चों? फर्नीचर। Sales नहीं होगा क्योंकि सेल वर्ड केवल गुड्स के लिए आता है, जैसे Purchase गुड्स के लिए आता है, सेल भी गुड्स के लिए आता है। अगर आप कोई और एसेट बेच रहे हैं, आप फर्नीचर बेच रहे हैं, तो यहाँ पे आपका फर्नीचर अकाउंट इन्वॉल्व होगा, ना कि सेल। और फर्नीचर खरीदते तो फर्नीचर अकाउंट इन्वॉल्व था, ना कि Purchase. Purchase और सेल दोनों अकाउंट केवल गुड्स के लिए यूज होंगे, बाकी कोई भी एसेट आप बेचेंगे या खरीदेंगे तो उस एसेट का नाम यूज होगा। तो फर्नीचर बेचेंगे तो कौन-कौन से दो अकाउंट इन्वॉल्व हैं, एक फर्नीचर और दूसरा आपका कैश, क्योंकि आपको कैश मिलेगा। फर्नीचर एसेट है, कैश भी एसेट है, एसेट आपका इंक्रीज हो जाएगा, सॉरी फर्नीचर आपका एसेट चला जाएगा जब आप बेचोगे और कैश आपका आ जाएगा। फर्नीचर आप सेल करोगे तो आपका चला जाएगा एसेट और कैश मिलेगा उसके बदले कैश आपका आ जाएगा। तो एक एसेट कम हो रहा है, जो कम होगा वो क्रेडिट और जो बढ़ेगा वो डेबिट। कैश आपका एसेट है, बढ़ेगा डेबिट। फर्नीचर भी आपका एसेट है, कम होगा क्रेडिट। एसेट का रूल है increase in asset debit, decrease in asset credit. तो एंट्री बनी आपकी cash account debit to furniture. आइए रिकॉर्ड करते हैं। Cash account debit to furniture. Narration लिखिए, being old furniture sold, being old furniture sold rupees 1200, 1200। आइए आगे देखते हैं। अब ये पांच एंट्रियां बची हैं आपकी आज की क्लास की। गुड्स रिटर्न टू राम, आपने राम को गुड्स वापस कर दिए, आपने राम को गुड्स वापस कर दिए। जब आप राम को गुड्स वापस कर रहे हैं, हमने राम से पहले खरीदे होंगे, अब हम वापस कर रहे हैं। रिटर्न टू राम का मतलब है राम को, यानी आप उसको वापस कर रहे हैं। तो आप वापस आप वो चीज कर रहे हैं ना जो आपने खरीदी होगी। तो जो गुड्स आप वापस करते हैं उनको बोलते हैं Purchase रिटर्न। जो गुड्स आपने खरीदे हुए हैं वो आप वापस कर देंगे तो उसे बोलेंगे Purchase रिटर्न। खरीदते हैं तो Purchase बोलते हैं, वापस कर देंगे तो Purchase रिटर्न हो जाएगी। तो गुड्स रिटर्न टू राम, तो यहाँ पे आपके दो अकाउंट इन्वॉल्व हैं। पहला आपका अकाउंट इन्वॉल्व है राम का। राम कौन है? आपका क्रेडिटर, जिससे आपने माल खरीदा था। अब आप उसको माल वापस करेंगे। और दूसरा अकाउंट इन्वॉल्व है आपका Purchase return account, purchase return account. याद करिए स्टूडेंट, जब आप गुड्स खरीदते थे तो Purchase अकाउंट आता था, गुड्स वापस करेंगे तो Purchase रिटर्न अकाउंट आएगा। इसका नेचर भी एक्सपेंस ही है। राम आपका क्रेडिटर है, आप जिसको गुड्स वापस कर रहे हैं उससे आपने उधार खरीदे थे, तो अब आपको गुड्स वापस करने हैं तो राम आपकी लायबिलिटी, क्रेडिटर आपकी लायबिलिटी कम हो जाएगी और Purchase आपका एक्सपेंस ये भी आपका कम हो जाएगा। लायबिलिटी कम होगी, आपको करना है डेबिट, एक्सपेंस कम होगा, आपको करना है क्रेडिट। मैं आपको फिर से समझाता हूं। देखिए, गुड्स रिटर्न टू राम, आपने राम को गुड्स वापस करे। राम कौन है? आपका क्रेडिटर। जिस पर्सन को हम गुड्स वापस कर रहे हैं उससे हमने पहले गुड्स खरीदे होंगे, तो जब गुड्स खरीदे थे तो वो हमारा क्रेडिटर था, अब हम उसको वापस कर रहे हैं तो वो अब भी तो क्रेडिटर ही है। जब हम गुड्स वापस करेंगे तो हमारी लायबिलिटी कम हो जाएगी। कम क्यों हुई? क्योंकि अब आपको उसका पैसा नहीं देना। जब आपने गुड्स ही वापस कर दिए तो पैसे थोड़ी देंगे। और दूसरा अकाउंट इन्वॉल्व है आपका Purchases रिटर्न। गुड्स खरीदते हैं तो अकाउंट आता है Purchase, गुड्स वापस करेंगे तो अकाउंट आएगा Purchase रिटर्न। Purchase आपका एक्सपेंस था, Purchase रिटर्न का नेचर भी आपका एक्सपेंस है। जब आप खर्चा करते हैं तो एक्सपेंस बढ़ता है, डेबिट करते हैं। जब आप गुड्स वापस कर देंगे तो आपका खर्चा यानी एक्सपेंस कम हो जाएगा तो क्रेडिट कर देंगे। तो एंट्री बनी Ram debit to purchases return. बहुत सिंपल है, गुड्स खरीदते हैं तो Purchase डेबिट होता है, गुड्स वापस कर देंगे तो Purchase रिटर्न क्रेडिट हो जाएगी, क्योंकि Purchase जब खर्चा बढ़ता है तो डेबिट करते हैं, जब गुड्स वापस कर देंगे तो Purchase यानी खर्चा आपका कम हो रहा है तो Purchases अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे और साथ में लगा देंगे रिटर्न। आइए लिखते हैं, Ram debit to purchases return account. Student purchases return का एक नाम और है, मैं लिख देता हूं रिटर्न आउटवर्ड। हम Purchases रिटर्न को रिटर्न आउटवर्ड भी बोलते हैं। बीइंग गुड्स रिटर्न, आपने गुड्स वापस कर दिए, हंड्रेड रुपीज डेबिट में, हंड्रेड रुपीज क्रेडिट में। सेकेंड एंट्री क्या है? Goods return by Mohan. Mohan के द्वारा गुड्स वापस आ रहे हैं। मोहन के द्वारा मीन्स आपने मोहन को बेचे होंगे, अब मोहन आपको गुड्स वापस कर रहा है, यानी आपने जब बेचे होंगे तो तब बोल, तब एंट्री बनी होगी सेल की, अब मोहन आपको गुड्स वापस कर रहा है तो यह है Sales रिटर्न। जैसे ये Purchase रिटर्न था पहली एंट्री में, यह है आपका Sales return. Goods return by Mohan, Mohan के द्वारा गुड्स आपके पास वापस आ रहे हैं। तो एंट्री में दो अकाउंट इन्वॉल्व होंगे, पहले का नाम है Sales रिटर्न, पहले का नाम है Sales रिटर्न, इसको हम रिटर्न इनवर्ड भी बोलते हैं, रिटर्न इनवर्ड। Sales रिटर्न का नाम रिटर्न इनवर्ड भी है। और दूसरा अकाउंट इन्वॉल्व है आपका मोहन। मोहन कौन? आपका डेटर। आपने जिसको माल बेचा था उधार, वो आपका डेटर होता है, अब वो आपका माल वापस कर रहा है। तो दो अकाउंट इन्वॉल्व हैं, एक तो Sales रिटर्न अकाउंट और दूसरा आपका डेटर अकाउंट। Sales आपका रेवेन्यू होती है, बढ़ता है तो क्रेडिट करते हैं। Sales रिटर्न नेचर तो इसका भी रेवेन्यू है, लेकिन अब जब आपकी सेल वापस आ जाएगी तो आपका रेवेन्यू कम हो जाएगा, तो आपका रेवेन्यू कम हो जाएगा। जब सेल करते हैं तो रेवेन्यू बढ़ता है, Income बढ़ती है, लेकिन जब माल ही वापस आ जाएगा तो Income कम हो जाएगी, यानी रेवेन्यू कम हो जाएगा। और डेटर, डेटर मोहन आपका एसेट है, डेटर आपका एसेट होता है, एसेट भी आपका कम हो जाएगा। क्यों कम हुआ? जब सामने वाला पर्सन जिसको हमने माल बेचा है उधार, वो गुड्स ही हमारे वापस कर देगा हमें, तो वो पैसा थोड़ी देगा, तो डेटर भी कम हो गया और रेवेन्यू भी कम हो गया। रेवेन्यू कम होता है करते हैं डेबिट, एसेट कम होता है करते हैं क्रेडिट। रेवेन्यू कम होगा डेबिट, एसेट कम होगा क्रेडिट। आइए लिखते हैं, Sales रिटर्न अकाउंट डेबिट, इसका एक नाम और लिख देता हूं रिटर्न इनवर्ड। आप कोई भी नाम यूज कर सकते हैं, पेपर में आपको कोई भी नाम दे सकता है। टू मोहन, डेटर का नाम है Mohan, being goods return by Mohan, Mohan के द्वारा गुड्स वापस आए हैं। कितने रुपए के आए हैं? टू हंड्रेड रुपीज के आए हैं। आइए नेक्स्ट एंट्री देखते हैं। एक्सपेंसेस पेड। एक्सपेंसेस पेड का मतलब क्या है? आपने खर्चे पे करे हैं। खर्चे क्या होते हैं? बिजनेस को कैरी ऑन करने के लिए डे टू डे हम जो खर्चे करते हैं अच्छे से चलाने के लिए, रेवेन्यू को अर्न करने के लिए, वो हमारे एक्सपेंस होते हैं। Like salary, rent, interest paid, commission paid, insurance paid, telephone expenses, stationery, postage, depreciation, ये सारे आपके एक्सपेंस हैं। तो मैंने एग्जांपल लिया है कि रेंट या सैलरी कुछ भी हो सकता है, लेकिन मैंने टर्म लिखी है एक्सपेंस। तो जब भी आप एक्सपेंस पे करेंगे तो आपके दो अकाउंट इन्वॉल्व होंगे। पहला जो आपने एक्सपेंस पे करा है, मान लीजिए मैंने रेंट पे करा है तो अकाउंट इन्वॉल्व होगा रेंट। दूसरा, आपने अगर कैश में पे करा है तो कैश अकाउंट इन्वॉल्व होगा, चेक से पे करा है तो बैंक अकाउंट इन्वॉल्व होगा। कुछ नहीं बोला तो मैं मान के चल रहा हूँ कैश में पे करा है। तो एक्सपेंस जब आप पे करेंगे तो खर्चा आपका नेचर एक्सपेंस का एक्सपेंस ही है, रेंट आपका एक्सपेंस है तो नेचर हो गया एक्सपेंस, कैश आपका एसेट है। जब आप एक्सपेंस पे करेंगे तो खर्चा आपका बढ़ेगा और कैश में पे करेंगे तो कैश आपका कम होगा। एक्सपेंस बढ़ेगा डेबिट, कैश कम होगा क्रेडिट। आई रिपीट, मान लीजिए आपने रेंट पे करा है तो दो अकाउंट इन्वॉल्व हुए, एक रेंट और एक कैश। रेंट का नेचर है आपका एक्सपेंस, कैश का नेचर है एसेट। जब आप रेंट पे करते हैं इट मीन्स खर्चा आपका हो चुका है, यानी खर्चा आपका बढ़ गया है, तो एक्सपेंस बढ़ेगा डेबिट, कैश आपका चला जाएगा, एसेट कम होगा क्रेडिट। एसेट का रूल है कम होने पे क्रेडिट, ज्यादा होने पे डेबिट। एक्सपेंस का भी सेम रूल है, कम होने पे क्रेडिट, ज्यादा होने पे डेबिट। आइए देखते हैं नेक्स्ट। अच्छा, मैं इसी में एक एग्जांपल और ले लेता हूं। अगर सैलरी पे करी होती तो एक अकाउंट आता सैलरी, एक अकाउंट आता कैश। सैलरी एक्सपेंस है, कैश एसेट है। सैलरी एक्सपेंस का नेचर बढ़ेगा जब आप पे करोगे, कैश एसेट आपका कम होगा। एक्सपेंस बढ़ेगा डेबिट, कैश कम होगा क्रेडिट। तो एसेट का रूल है कम होने पे क्रेडिट, ज्यादा होने पे डेबिट। एक्सपेंस ज्यादा होने पे डेबिट, कम होने पे क्रेडिट। तो आपका कोई भी एक्सपेंस हो, आपकी एंट्री क्या बनेगी, उस एक्सपेंस का नाम डेबिट टू कैश या बैंक। कैश में पे करा होगा तो कैश क्रेडिट होगा, बैंक में पे करा होगा तो बैंक क्रेडिट होगा। आइए लिखते हैं एक्सपेंसेस, मान लीजिए ये रेंट है या सैलरी है, तो जो भी है उसका नाम आ जाएगा अकाउंट डेबिट टू कैश या बैंक। अगर बैंक में होगा तो चेक्स होगा तो बैंक, मैं मान चल रहा हूँ कैश में। Three hundred rupees being expenses paid. अगर आप सैलरी लिखते तो लिखते बीइंग सैलरी पेड, रेंट लिखते तो लिखते being rent paid. Fourth, income received rupees four hundred. अब Income आपकी कुछ भी हो सकती है, आपको इंटरेस्ट मिला हो, कमीशन मिला हो, बैड डेट रिकवर्ड हुआ हो, ये आपकी Income हो सकती है। कोई भी रेंट रिसीव हुआ हो, आपको Income हो रही है, तो जब आपको Income मिलेगी तो आपके दो अकाउंट इन्वॉल्व होंगे, कैश में मिलेगी तो कैश अकाउंट, चेक से मिलेगी तो बैंक अकाउंट। मैं मान के चल रहा हूं आपको कैश में मिल रही है। और Income रिसीव जो भी होगी उसका नाम लिखेंगे। मान लीजिए Income आपको रिसीव हो रही है इंटरेस्ट, इंटरेस्ट आपको रिसीव हो रहा है, तो Income का नाम है इंटरेस्ट रिसीव। तो आपके दो अकाउंट इन्वॉल्व हुए, एक कैश एक Income जो आपके इंटरेस्ट रिसीव। कैश आपका एसेट है, इंटरेस्ट रिसीव आपका रेवेन्यू है। कोई भी Income हो वो आपका रेवेन्यू होती है, कोई भी Income हो वो आपका रेवेन्यू होती है।
जब आपको Income रिसीव होगी कैश में तो एसेट आपका बढ़ जाएगा और इंटरेस्ट रिसीव रेवेन्यू भी आपका बढ़ जाएगा। जब भी कोई आपको Income अर्न होगी तो रेवेन्यू भी बढ़ेगा और कैश में मिलेगी तो कैश भी बढ़ेगा। एसेट बढ़ेगा डेबिट, रेवेन्यू बढ़ेगा क्रेडिट। तो एंट्री क्या बन गई? Cash account debit to interest receive. मान लीजिए अगर आपको इंटरेस्ट रिसीव की जगह कमीशन रिसीव हुआ होता, कमीशन रिसीव्ड, तो आपका अकाउंट इन्वॉल्व होता कमीशन रिसीव। कमीशन रिसीव आपका रेवेन्यू है, रेवेन्यू बढ़ेगा क्रेडिट, कैश में मिलता तो कैश डेबिट या चेक से मिलता तो बैंक डेबिट। मान लीजिए आपको रेंट रिसीव होता, रेंट रिसीव होता तो रेंट रिसीव आपका रेवेन्यू होता, रेंट रिसीव आपका रेवेन्यू है, रेवेन्यू बढ़ेगा तो क्रेडिट और कैश में मिलेगा एसेट है, एसेट बढ़ेगा डेबिट। यानी कोई भी Income आपकी रिसीव होगी, Income रिसीव आपका रेवेन्यू है, रेवेन्यू बढ़ेगा क्रेडिट, तो उस Income को आप क्रेडिट कर देंगे। और जिस फॉर्म में रिसीव होगी, या तो कैश की फॉर्म में या चेक की फॉर्म में। चेक की फॉर्म में रिसीव होगी तो आप बैंक को डेबिट करेंगे, कैश की फॉर्म में रिसीव होगी तो आप कैश को डेबिट करेंगे। आइए लिखते हैं, cash account debit to interest received account या कोई भी Income रिसीव्ड अकाउंट जो भी आपको मिल रही है। इंटरेस्ट रिसीव हो सकता है, कमीशन रिसीव हो सकता है, रेंट रिसीव हो सकता है। Being income received, being income received rupees 400। आज की लास्ट एंट्री आइए देखते हैं। Cash withdrawn by the proprietor for personal use rupees 500। Cash withdraw करा है ऑनर ने पर्सनल यूज के लिए, कैश विड्रॉ करा है ऑनर ने पर्सनल यूज के लिए, तो ऑनर जो पर्सनल यूज के लिए विड्रॉ करता है उसको हम बोलते हैं ड्राइंग्स, वो होता है हमारा ड्राइंग्स। तो एक अकाउंट इन्वॉल्व हमारा ड्राइंग्स, दूसरा कैश विड्रॉ करा है तो कैश अकाउंट इन्वॉल्व हुआ। अगर गुड्स विड्रॉ करता तो यहाँ पे कैश की जगह परचेसेस आता, अगर गुड्स विड्रॉ करता तो यहाँ पे परचेसेस अकाउंट आता, क्योंकि फिर आपके गुड्स कम होते, वो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। तो कैश विड्रॉ करा है, कैश आपका एक अकाउंट इन्वॉल्व हुआ, और जो आपका पर्सनल यूज होता है उसको हम बोलते हैं ड्राइंग्स। तो ड्राइंग्स का नेचर है आपका कैपिटल, ड्राइंग्स आपका कैपिटल नेचर का अकाउंट है और कैश आपका एसेट नेचर का अकाउंट है।
आपको पता है ड्राइंग से आपकी कैपिटल कम होती है, ड्राइंग से आपकी कैपिटल कम होती है, तो कैपिटल आपकी कम हो जाएगी जब आप पर्सनल यूज के लिए पैसा निकालेंगे, कैपिटल आपकी कम हो जाएगी। और कैश, आप कैश की फॉर्म में निकालेंगे तो एसेट भी आपका कम हो जाएगा। कैपिटल कम होगी आपको करना है डेबिट, कैश कम होगा आपको करना है क्रेडिट। आई रिपीट, आपने गुड्स विड्रॉ करे हैं पर्सनल यूज के लिए, तो गुड्स सॉरी कैश विड्रॉ करा है पर्सनल यूज के लिए, तो कैश अकाउंट इन्वॉल्व हुआ है और पर्सनल यूज के लिए करा है तो उसे बोलते हैं ड्राइंग्स। ड्राइंग्स का नेचर है कैपिटल, कैश का नेचर है एसेट। कैपिटल आपकी ड्राइंग से कम होती है तो कम हो जाएगी, कैश की फॉर्म में करेंगे तो कैश भी कम हो जाएगा। कैपिटल कम होगी डेबिट, एसेट कम होगा क्रेडिट। रूल है हमारा कैपिटल का कम होने पे डेबिट, ज्यादा होने पे क्रेडिट। एसेट का कम होने पे डेबिट, सॉरी एसेट का कम होने पे क्रेडिट, ज्यादा होने पे डेबिट। तो आइए लिखते हैं ड्राइंग्स डेबिट टू कैश, ये एंट्री है आपकी। Drawings account debit to cash account 500 rupees, 500 rupees being cash withdrawn for personal use. ये आज हमने करी हैं 15 एंट्रियां, मुझे उम्मीद है आज हमने करी हैं 15 एंट्रियां, मुझे उम्मीद है आपको समझ में आई होंगी। अगर आपको कोई भी डाउट है आप कमेंट करें, मैं आपको रिप्लाई करूंगा, वहाँ पे आपकी क्वेरी को सॉल्व करूंगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों में अपने वीडियो शेयर करें। Thank you. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye, bye bye.